गूट बॉर्निंग स्टुडेंट्स टोड़ी भी सेल डिसकस अबाउड टॉपिक हिस्टोरिकल पर्स्पेक्टिब ओफ इंक्लूजिव एजूकेशन पिर यह विद्धारती हूं आज हम समावेश्य सिक्षा के इतिहास के विश्य में अध्यन करेंगे अब समावेश्य स्टूरिकल बैक्ग्राउंड की बात करेंगे तो इस पेसल एजूकेशन को लिंक करते हुए इंटिग्रेटर तक लेके जाएंगे उसके बाद में इंक्लूजिव पर जाकर इसको रोकेंगे अब बात करेंगे इस्पेसल एजूकेशन में क्या होता था एक सेम कर्टागरी क पड़ाये बच्चे का गुरूप होता था इस्पेसल बच्चों का गुरूप एक साथ पढ़ायी होती थे अब उसमें क्या था दूसरी डिसेवलीटी या नॉर्मल श्टूडिट उनके साथ नहीं थे तो बच्चों का सोशल इंट्ट सोशल डबलमेंट पर्शनाल्टी का सोशल इंट्रेक्शन किसी नए कंडिशन में इस्टेंट करना पूलुक अड़्जेस्ट नहीं कर पाते थे गवर्मेंट का ध्यान गया कि इन बच्चों को भी नॉर्मल बच्चों कितने ट्रीट किया जाए तो उन्होंने इंटीग्रेटेड इजुकिशन की बात की यह इं पर भी नॉर्मल बच्चों की क्लास अलग इस्पेसल बच्चों की क्लास अलग प्रॉब्लम बही रही क्योंकि जो प्रॉब्लम इस्पेसल स्कूल में थी यहां भी बच्चे अलग बहां भी बच्चे अलग तो बच्चे के अंदर यहां भी इंफिरियर्टी कॉंप्लेक्स आया बच्चे उन लोगों की एक्टिबिटी में पाटिसिपेड नहीं कर पाते थे तो बच्चे का सोसल डबलमेंट नहीं हुआ परस्टनाल्टी डबलमेंट नहीं हुए फिर बात आती है इंक्लूजब इजूकेशन के इंक्लूजब इजूकेशन में नॉर्मल बच्चे इस से उन बच्चों का सोसल डबलमेंट, फिजिकल डबलमेंट, इमोशनल डबलमेंट, परस्नालटी डबलमेंट, सोसल इंटरेक्शन, सब कुछ बराबर होता, उनके तरह डिस्पॉंसिबिलेटी को समझते हैं, और उन लोगों के अंदर भी आत्म चेतना का विकास होता, अब हम बात करते हैं, inclusive education, inclusive education being relatively in new term, does not have a long history as compared to the history of disability, the education of the disabled which may be said to be as old as the history of mankind, for looking into this history, it may be divided into seven eras characterizing the way disability has been treated during its period, अब हम जो inclusion education है, उसके उसको seven period में बाड़ लेंगे, seven period में कैसे के position थी, special बच्चों की और उनके education की, तो पहला period आपका है था era of exclusion, इसमें सिखते हैं, exclusion का मतलब बच्चे को, special बच्चे को बाहर कर देना, society से बाहर कर देना, 17th, 18th century में, क्या होता था, इन बच्चों की हत्या कर दे जाती थी, इन बच्चों को परित्याग कर दिया जाता था, या इन बच्चों को जला दिया जाता था, क्योंकि यह लुग मानते थे, जो special children है, जो business वालक है, वो punishment of God है, या curse of God है, या भगवान का अभिसाप है, इस बज़े से, वो जन्म के ब बच्चे को दूर कर देते थे, doing away with the disabled child from their worth, बहुत देनी इस्तिती थी, क्योंकि इस एज में, European country, American country में यह होता था, बट अपने इंडिन country में, पुराने टाइम से ऐसा नहीं होता है, दूसरी बात करते है, era of acceptance as a subject of amusement, अब इसमें क्या होता था, बच्चे को मारना बंद कर दिया गया था, बच्चे किलिंग बंद हो गई, बंदिंग बंद कर दिया गया, बच्चे को परित्याग नहीं किया जाता था, लेकिन अब इन्होंने इसको बच्चे को as a subject of amusement मान लिया, क्या होता था, बच्चे को सरकस में ले जाते थे हैं बच्चे को जोकर बना देते थे हैं और ए चीजिए करने लगें लेकिन सिक्षा के बात यहां पर भी नहीं आई अब यहां पर यह लोग कर दिये हैं, मतलब यहां पर भी सिख्चा की कोई बात नहीं आई, इसके आगे हम बढ़ते हैं, अब यहां पर बच्चे के लिए जो चर्च थे आपके, जो आपके धर्म गुरू थे आपके, जो पादरी थे आपके, उन्हों ने इन बच्चों के लिए भी बिधिक, इनका बर्गों का निर्धारन किया, लेकिन अब भी जादू टोना में यहां पर बहुत ज़्यादा आई, तो यहां पर क्या हो गया था आपका, चर्च ने लेवल लगा दिया था, या चर्च आपके कहने लगे थे, कि यह बच्चे भी और बच्चों की तरह, प्योर नहीं है, यह बच्चे इंप्योर हैं आपके, तो इन बच्चों की दो कर्टागर बाट दी गए, एक बो आपके बच्चे आपके जो आपके डिसेबल बच्चे इंप्योर हैं, कौन कहते थे बहां की चर्च की पादरी कहते थे आपके, तो इन लोगों में मत्यत थे, तो इन्होंने दो गुर्व बाट दियें, बस यह था कि हत्या नहीं होगी, लेकिन उन बच्चों को एक स्पेस आपका यह जाएगा आपका, अब यहाँ पर मनिश्चों के अंदर थोड़ी मान अपता जागी, उन्होंने इन बच्चों की तरफ धान देना प्रारंब किया, असायलम का निर्मार कराया गया, उसी में लोग रहने लगे थे, इसके बाद अगला कौन से आता है आपका, स्कूल जिसमें स्वेशल बच्चे हैं अपकी रहते थे, जैसे बिलायंट students से, आपके बिलायंड श्कूल बना थे हैं, आपका, यहेरिंग प्रोब्लम भाले थे हैं, तो हेरिंग प्रॉब्लम का सकूल बना, और आपका, फिजीकली disabled हैं, तो सब्सछेकल अपना आपका का, लोको मोटर है तो लूको मोटर बना को हुआ करेक्टराइच केकोडिंग यहां पर लुजोच का निर्मार किया गया है। मतलब आपका इंटिग्रेटिट एजूकिशन नॉर्मल बच्चे जाएंगे किलास उनकी अलग हो जाएगी लास्ट आता है आपका इरा और इंक्लूजिव एजुकेशन जिसके हम लोग बात कर रहे थे अब यहां पर बच्चा रेगलर स्कूल में जाएगा इस रेगलर किलास में जाएगा टीचर सेम रहेगा कैरिकुलम सेम रहेगा टीचिंग मेथड सेम रहेगे उनका इसाइनमेंट वर्क सेम रहेगा एक सब आपके इक्कोल है यहां पर बच्चे को एक्कोली हम लोग ट्रीट करेंगे बच्चे से नहीं कहांगे कि बच्चा इस पेसल है कि आपका क्या बच्चे की प्रतिया आपर हम दया नहीं रखेंग सिंपथी नहीं रखेंगे बल की सीधे सीधे बच्चे को इक्वली ट्रीट करेंगे जैसे विच्छ हम नॉर्मल बच्चे के साथ करते हैं अब हम बात करते हैं इंडिया सेनेरियों में कि इन्कुलूजफ इजुकेशन का डवलेमेंट क्या हुआ अगया है इन्डिया डिसकस्ट इन्टू सेक्षन बीफोर और अप्टर फ्रीडम भारत में जो इन्कूलूजब इजुकेशन का विखास है उसको हम दो बागों में भाड़ते हैं एक आपका सोतंतरता से पूर्ब और और दूसरा सोतंतरता के नहीं बाद इंडिया है इसमें क्या होता है इंडिया है इस बेरी गिलोरियस पास्ट बिस रिस्पेक्ट टू दा ट्रीटमेंट और इजुकेशनल फैसिलिटी प्रोवाइड फॉर डिसेबल पॉपॉलिशन पहले हम बताया थे हम लोगों की देश भा बाव नहीं करता था यहां पर हम बात करेंगे सबसे फेले बैदिक किरा की बैदिक कालीन की जो हमारे रिसी मुनी होते थे आज की सवे में जिनको हम टीचर बोलते हैं हर बच्चे को अपने हर इस्टूडेंट्स को एक्वेली ट्रीट करते थे फिर हम बात करेंगे मेडिया बीडियो विडियो विज में करते हैं दिए में दिए मुगल फिर्य ट्रीटिशन अप स्टेट फंडिंग अधिक कालीन में जो मुगल सामराजी था आपका तो उसमें जो इन लोग फंडिंग की विवस्ता थी वो राज का नहीं करता भी होता था कि राज जो उनके राज में जो गरीब हैं जो इस्पेशल हैं वो उनकी जिम्मेदारिये उनको ट्रीट करेंगे जैसे एक्जामपल दिया आपका माराथा और पेश्बा का तो इन्होंने चैरिटिय बसंस्ताय बन बाई थी इस्पेशल बच्चों के लिए और गरीब लोग करते हैं इसकी जो उत्पत्ती है क्रिश्चियन मिशनरी के दुवारा करी गई है आप भारत में और जो सामाजिक संस्थाएं थी उन लोगों को सहयोग से तो इसका थोड़ा हिस्ट्री है आपका जो पहला आपका फर्स्ट स्कूल फॉर दर ब्लाइंड इसकी इस्तापना हो इसकी इसकी स्थापना होई थी बॉम्बे में इन इंट्टिए इट फर्स्ट इस्कूल फॉर ब्लाइंड इन डीव मैसूर में स्था ब्लाइंड दिवमें स्थापना होई थी इसकी 1901 में 1901 उसके बाद ने पहला गबर्मेंट विद्याल है इसकूल आपका इस सरकार के गया था इसका नामता था Immersan Institute of Blind लाहूर में 1996 में इसको इस्तापित किया गया था इसको इस्तापित किया गया था इंडिया जब सोतंत्र होने के टाइम पर आई जब फ्रीडम के टाइम पर आए तो भारत में कुल मिलाके 34 Institute for Deep 32 for Blind और 3 Institute for Mentally Retarded ये पोजिशन थे आपके कि इतना इतना आपको वहाँ पर मिला था इन मतरब इतना डबलमेंट हो चुका था कि डीफ पच्चों के लिए 34 ब्लाइंड के लिए 32 और 3 for Mentally Retarded आगे बात करेंगे में फिर पोस्ट इंडिपेंडेंटेंट्स एरा सोतंत्रता के बाद आप्टर इंडिया ने शिक्चा के छेत्र में ध्यान देना प्रारंब किया था आप्टर इंडिपेंडेंडेंट्स इन नाइटिन फॉटिसेवन इंडे ट्राइट फोकस ओन दा इजूकेशन ऑफ द चिल्रन इंक्लूडिंग डिशेवल्ट सबसे पहले पॉलिशी आई आपके 1971 में बट इसको लागू किया गया था आपका 1974 कि दे यूनिन गवर्मेंट भार सरकार के द्वारा जिसका नाम दिया गया था समा जिसका नाम दिया था समन्वित विद्ध्याले समन्वित सिक्षा आपकी इसमें क्या हुआ था आपका इन्हों ने थोड़ा रिकमेंडेशन दिये थे हैं कि स्पेशल बच्चों के लिए कैसे क्या करना है पहला था कि प्रोवाइड एजुकेस्टनल अपॉर्चुनिटी टुई स्पेशल चिल्डरन इन रेगुलर स्कूल बच्चे को सभी सेक्षि अपसर उपलब्द कराये जाएं सामान विद्यालों में ही सामान बालकों की तरहें दूसरा था आपका फसलेटेट रिटेंशन और इस्पेशल चिल्डरन इन स्कूल सिस्टम उन बच्चों को सभी सुक्सुबदाय दे जाएं जो सामान बालकों को दे जा रही हैं कोई भी स्कूल यहाँ पर नहीं किया जाएगा इंटीगरेग चिल्डरन फ्रॉम स्पेशल स्कूली तो कॉमन स्कूल जो बच्चे इस्पेशल स्कूल में पड़ रहे थे उनको उनका प्लिस्मेंट यहाँ पर inacces dw में किया जाएं ए रिकमेंडेशन थें आपकी IEDC Integrated Education for Disabled Children के द्वारा इसके बाद में आपके आते है नेशनल पॉलिशी ओन एजुकेशन 1986 इस पॉलिशी में क्या कहाता है आपका फिर नेशनल पॉलिशी ओन एजुकेशन बाज अदॉप्टेट वाई दा इंडियन पार्लियमेंट in 1986 the policy stress on the removal of disparities and ensuring equalization of educational opportunity under its para-education of the disabled इन्होंने भी recommendation दिये है अपने कि सभी भेदभाव को अलग करके समानता उपलप्त कराते हुए सभी बच्चों को नौर्मल बच्चों की तरह समान इदिकार दिये जाएंगे पहला इनका recommendation था लोको मोटर जिनको चलने में प्रोब्लम होती है और हलके बिकलांग बालक जिनके अंदर बिकलांग था बहुत कम होती थी माइल्ड होती थी उन सब को कॉमन स्कूल में प्लेस्मेंट किया जाए कॉमन स्कूल में प्रिमोट किया जाए नौर्मल बच्चों के साथ में पढ़ाया जाए दूसरा था आपका स्कूल बिद हॉस्टल फैसिलिटी बिल बी प्रॉबाइड़िट जो स्पेसल बच्चे होंगे उन सब को स्कूल में हॉस्टल की सुभिधा दी जाएगी क्योंकि स्पेसल बच्चे ज्यादा दूर का जर्णिन नहीं नहीं कर पाएंगे उनको रूज इसकूल आने जाने में प्रॉब्लम होगी तो में रिकमेंडेशन था 1986 का कि स्कूल में ही हॉस्टल की वेवस्ता की जाए तीसरा था इस्पेशल वालकों को वोकेशनल ट्रेनिंग दी जाए जिससे कि वो किसी ना किसी वेवसाई की सिक्षा लेकर अपना वेवसाई प्रारंब कर सकें चौत था आपका टीचर्स ट्रेनिंग प्रॉग्राम बिल बीरी सेप्ट जो पुराने टीचिंग कोर्स सामके चले आ रहे थ प्राइमरी की टीचरों में और जो इस्पेशल टीचर थे आपके जो की इन विध्यारतियों को पढ़ाते आपके अगला था वॉलिंटेरी इफ एर्ट बिल बीन करेज्ट जो वॉलिंटेर होंगे जो अगरड़ी लोग होंगे आपके इस एरिया में आना चाहाते हैं इन ल बात करेंगे आगे अभी 1986 की बात हो रही थी इसे का इंप्लिमेंटेशन है आपका प्रोग्राम ऑप एक्शन 1992 जो प्रॉब्लम्स थी जब 1986 लागू हुई थी आपके राजिव गंदी की टाइम में तो उस अंसत में पार्लियमेंट में इसके खिलाब भी थोड़ा अभी लोग एक मत नहीं हुए थे तो उसके परणाम स्वरूप आपका 1992 प्रॉग्राम ऑप एक्शन आया था अब हम बात करेंगे प्रोजेक्ट इंटीग्रेटेट फॉर्ड़ डिसेबल कि इससे पहले हम बात कि यह थे सबसे पहले आई डिसी का इसमें क्या था जो यह प्रोजेक्ट इंटीग्रेटेट इजुकेशन ऑफ डिसेबल्ड यह जोएट वेंचर था आपका एमेचारडी का और युनिसेब का दोनों लोग ने संयोक्त रूप से काम किया था इस प्रोजेक्ट में 1987 में इस प्रोग्राम को हम एक पाइलेट प्रोजेक्ट के रूम में देखते हैं सबसे पहले महराष्ट्रा नागरलेंड उरीशा राजिस्तान तबिलाडू हर्याना मिजूरम देहली मुनिसिपल कार्पोरेशन बड़ोजा मुनिसिपल कार्पोरेशन इन्होंने क्या थिया प्रोजेक्ट एरिया में एक बिलॉग की पॉपिलिशन को इंकुलूट किया था और उसके र इससे पहले हम बात किये थे हैं इंटिग्रेटेट एजुकेशन फॉर डिसेबल चिल्टरन जो 1974 वालत था उसमें क्या था उसमें भी प्लानिंग 1971 में की गई थी यूनिन गवर्मेंट आप इंडिया के दौरा उसका उसको भी हम एक्सपरिमेंट के तोर पे देखते हैं क्य कि अगया था कि कैसा क्या आपका उसमें रहेगा अब हम बात करेंगे दा रियाविलिटेशन काउंसल आप इंडिया आर्सी आइंटी नाइंटी टू यह बहत संस्था है भारतिये पुनरबास संस्थान जितनी स्पेसल बच्चे होते हैं जितनी डिसेवल्ड बच्चे होते हैं उनको सबकि गवर्निंग बॉडी है आपकी सेलेबस फिर्म करेंगी कार्यूकुलम फिरेंगी उनकी टीचिंग जो कोर्स होंगे उनको यहीं डिजाइन करते हैं बिक लांग बच्चों से संबंदित इस्पेसल बच्चों से संबंदित या लग डिशेवल्ड बच्चों इसके बारे में लेकिन आर्सयाई भी नाइटिटिक्टिटिटिग इसके बारे में लेकिन आर्सयाई भी 2022 में आपके आई है लेकिन इसकी जो इस्तापना थी 1986 में की गई थी लेकिन 1992 में बान्वे को भारतिय पुनरबास परिशत या Rehabilitation Council of India का अधिनियम संसत के द्वारा पारत किया गया था बस मेंबर्क इसका यही था और इस संसत में दोहजार बास अंसोदन था आपका करिकुलम मॉनिटरिंग एवलुएशन असेस्मेंट आप टीचर ट्रेनिंग एंड रिशर्च एंड डबलमेंट और स्पेशल एजुकेशन इसके एंडर में आते थे आपके उसके बाद आपका एक एक्ट आता है पर्सन बिद डिशाविलि प्वड एक्ट प्वड एक्ट में क्या होता है इस्पेशल फॉर फिजिकली डिस्पेशल के लिए पूरे तरह से आया था दिस एक्ट इस अलंड मार्क इंडिन हिस्टरी और स्पेशल एजुकेशन इंडिया इस कंप्रिहेंशिव एक्ट कवर सेवन डिशाविलिटीज ब् एंड मेंटल इल्नेस इसमें क्या था यह जो आपका एक्ट आया था परसंद डिसाबलेटी एक्ट इन्होंने जिस्पेशल बच्चे थे सब लोग उनको दूर कर देते थे नॉर्मल स्कुल में भी उन लोगों को सुब्धाएं नहीं मुलती थी जो उनको नीड होती थी नी उसको दूर करने के लिए एक्ट बना आपका 1995 में और इन्होंने 7 केटागरीज को डिवाइट किया था यहां पर हम बात कर लेते हैं DPEP प्रोग्राम 1997 डिस्ट्रिक्ट प्रामरी एजुकेशन प्रोग्राम 1997 DPEP in total literacy can't be achieved without imparting education to special children in a suitable environment special children were enabled to access to equal opportunities in classroom to promote this DPEP proposed integrated education for disabled children wherein the part of children can had access to nearest school with peers of the same group and class for the education the special children DPEP aimed at अब जो आपका डिस्ट्रिक्ट प्रामरी एजुकेशन प्रोग्राम 1997 था इन्होंने माना कि अगर हम भारत के पूरी साक्षरता दर चाहाई है total literacy चाहिए तो जो विस्ट्ट वालक है उनको भी पढ़ाना होगा नर्वल स्कूलों में तभी भारत की साक्षरता को हम total या complete कर पाएंगे इन्होंने जो पहले आपका 1974 Integrated Education for Disabled Children के साथ मिलकर इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाया था और इन्होंने इस प्रोग्राम के लिए इन्होंने इस प्रोग्राम को स्टार्टिंग में 18 डिस्ट्रिक्ट में चलाया था उसके बाद गुजरात हर्याना, ओरिशा, तविलनाडू, उत्राखन ने सभी ब्लोग में अप्लाई कर दिया था क्या-क्या उद्दिश थे इनके Community Mobilization and Early Identification जो एक निश्य समयदाय में Community में जो Special वच्चे होते हैं उनका प्रारंब में ही identification करना और उनको तुरंद Special इस्कूल जो इन लोगों ने बनाया थे इंटेग्रेटेड़ वाले उसमें उसको प्लिस्मेंट करना इन सर्वेस टीचर ट्रेनिंग इनोंने टीचर ट्रेनिंग की प्रोग्राम की बात की थी इस्पेशल टीचर के लिए कौन को से ट्रेनिंग देनी है कहां ट्रेनिंग देनी है इसके लिए हमने डाइट की विवस्ता कराई थी जो प्रतिक जन्पद में पाए जाते हैं अगला था जिस प्रकार की डिसेबिलेटी है उससे संबंदित एड्स के लिए भी बात की गई थी प्रोबीजन और पीजुकीसर एड्स एंड एप्लाइंस यहां पर भी उपर वाली बात है जो रिसोर्सेस हैं आपके किसी भी प्रकार के रिसोर्स की विवस्ता करना डीपीपी किया जाए बहुत हैल्दी हो कोई प्रॉब्लम ना हो उस एक्टमसफेर के बदले भू कहीं भी जाएं अपना सोचल एड्जिस्टमेंट इस्तापित कर सकें किसी के सामने खड़े हो सकें कोई भी बात अपनी रख सकें इसके लिए उनके लिए बेरियर फिरी उसके बात करते हैं एक्टम प्लान फॉर इंक्लूजिव एजुकेशन ऑफ चेल्डरन बिडिसेबिलिटी अगर्ष्ट ट्वंटी टू थाउजन फाइव एमेचार डे मानव संसाधन विकास मंत्रा के द्वारा एक एक्टम प्लान बनाया गया था सामावेसी सिक्षा के लि आरे आरे सिक्रहा कर आरी अगर्ष्ट ए के लाग्ष्ट आहिऑ थाइव एजुब में इसे लाए बेवार न चरसेफ्श का मंत्रा करो फॉर ट coisa इंक्रा of children and youth with disabilities in mainstream educational institution अब इन्होंने IEDC और सब्सक्षा अभ्यान के प्रोग्राम जो भार सरकार के दौरा चलाए गए थें इन्होंने एक साल तक बहस स्टार्ट किया साल तक मिशन स्टार्ट किया कि integrated education को अब inclusive दूसे बेच्चे किसन में चेंज किया जाए जैसे कि बच्चों को इक्वैलिटी प्रोगाइट कि जा सके उन लोगों को भी समान बालकों के अधिकार दिये जा सके और उन सभी special बच्चों को समाज के मुकेधारा से जोड़ना मुकेधारा से कब जोड़ेंगे जब हम special बच्चों को normalization कर देंगे दोनों को एक साथ पढ़ाएंगे सेम स्कूल में सेम टीचर पढ़ाएंगे सेम सलबस रहेगा सेम content रहेगा तभी वो बच्चे में आपके आप आएंगे अगला लास्ट है आपका the right of children to free and compulsory education act 2009 RTE the state self provide free and compulsory education to all children of age 6 to 14 year in much manner as state it may be by law determined अब यहां पर आटी एक्ट आने के बाद में 2009 में सभी 6 साल से 14 साल तक के बच्चों को सिक्षा उनका मूल अधिकार बन गई सभी बच्चे को सिक्षा दी जाएगी चाहें special हो normal हो किसी भी condition का बच्चा हो मुप्त एबं अनिवारे सिक्षा उसके लिए provision आया भारते संभीधान में एक अधिकार बना कि प्रतियक बर्ग को किसी भी कर्टागरी का किसी भी special ability का बच्चा फिरी education grant करेगा तो आटे आने के बाद में हर बच्चे को अपना primary school हुआ private school हुआ जो भी school high school में entry मिलेगी कोई स्कूल उन बच्चों की entry को रोक नहीं पाएगा माना नहीं कर पाएगा और मना करता है तो उसके विरुद्ध कानुनिकार भाई होगी और जो recommendation दिये थे अपने establishment of non-formal education center उन्होंने बात करी थी अनौप चारिक शिक्षा के अंदरों की स्तापना की जाए किन लोगों के लिए SC ST OBC और backward children या special children जिनकी बात 1986 वाले सिक्षा नीती में किलियर नहीं की गई थी दूसरा था उन्होंने contribution of community समुदाय का जो योगदान है वो समुदाय अपना योगदान उस सिक्षा में दिये सकता है किसी भी रूह में as a teacher as a resourcer जो जैसा चाहें वह वहाँ पर कर सकता था उसको encourage किया जाना था उसको motivate किया जाता अगला था आपका पी ओए 1992 में contribution in the appointment of woman instructor महला सिक्षा को की न्युक्ति के जाए क्योंकि बालकाओं के शिक्षा में थोड़ी बादा आ रही थी घर वाले बालकाओं को बाहर नहीं वेजना चाहां देते तो गाओं में महला सिक्षा की वेवस्तक की गई इस तीन है इस्टिट्यूचन फ़ार परफार्मिंग एंड ट्रेनिंग यहां पर इस्पेशल वच्चे बढ़ाने के लिए टीचस ट्रेंइंग कुर्चों की स्थाफतना की गए टीचस नॉर्मल स्कूलवज खोले गए यहां पर टीचस को को चाहिए हूं तो हम आप लोगों को प्रोवाइड करा देंगे थैंक्ट्यू टो अल